आज मैं आपके साथ कोई किचन का रेसिपी वीडियो या फिर कोई स्टिचिंग का वीडियो या फिर कोई भी मेकप टुटोरियल शेर नहीं करने वाली हूं क्योंकि आज मैं आपके साथ अपनी फिलिंग्स शेर करने वाली हूं कली कल यानी की 2 अक्टूबर को मेरे चैनल के 5000 सब्सक्राइबर्स कम्प्लीट हुए हैं और ये सब आप ही सब की बदलत हुआ है आप सबने मेरा बहुत साथ दिया है जिसकी वजह से मैं आज इस लेवल त मैंने लास्ट येर ही अपना चैनल स्टार्ट किया था कहने को तो मैंने एक वीडियो 2008 में डाला था जब मुझे यूट्यूब के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं थी या फिर कैसे में चैनल क्रियेट करते हैं सब कुछ मुझे नहीं पता था उस वक जब मैंने वीडियो इसमें पोस्ट किया था 2008 में मेरा बेटा बहुत ही चोटा था तीन साल का था उसकी एक राइम थी जिसको स्कूल में एक्ट करके सिखाया गया था जो अपने चोटे बच्चों की सारी एक्टिविटी सबको बहुत ही पसंद होती है तो मुझे और मेरे हजबन को भ और लोग भी इसको देखें और मैं उस वीडियो को डालकर बिल्कुल भी भूल गई थी मैंने दुबारा सो चला कर भी नीचे किया कि इसके व्यूज क्या हुए या फिर कैसा जा रहा है मुझे कुछ नहीं पता था इसके बारे में लास्ट यार यानि 2017 में होली के टाइम मे अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि मैंने सोचा मेरा चैनल क्रियेट करूँ क्यूं क्यूंकि मेरा बेटा ऐसी गेम खेलता रहता है और वो गेम खेलते खेलते और लोग को देखकर उसको भी लगा कि मैं भी अपने गेम के वीडियो शेयर करूं तो उसने अपना चैनल वैनल बना कि ममा चलो हम लोग वीडियो रिकॉर्ड करते हैं ममा का और ममा भी यूट्यूब चैनल बना लो और आप भी शेयर किया करो अचा मेरे मन में था तो सही मेरे बहुत मन करता था कि मैं मुझे जो चीजे आती हैं वो चीजे मैं बाकी सब के साथ शेयर करूँ बचपास से मुझे सब चीजों का बहुत शौक था कुकी हो गया स्टिचिंग हो गया स्वेटरस बोनना हो गया कढ़ाई करना जो एक टिपिकल इंडियन गर्ल के सारे लक्षर होते हैं वो सब मुझे बहुत ही अच्छे लगते थे और मुझे हर चीज जाने का मन करता था कि य मारे पास की छुटी-छुटी चीजों के लिए फटाक से सर्च कर लो यूट्यूब में और सब चीज आपको अवलेबल हो जाती है और एक नहीं सैकडों वीडियो आपको मिल जाते हैं आपको कुछ भी चाहिए होता है तो बट उस समय ऐसा कुछ नहीं था तो सारी चीज़ अपनी mother-in-law से अपनी जिठानी से मैंने बहुत सारी चीज़ें ऐसे सीखी जो उनको आती थी मुझे नहीं आती थी तो इंट्रेस्ट की बात है मुझे सब चीजों में बहुत जादा इंट्रेस्ट था और अभी भी है तो मैंने जब सोचा कि मैं अपना चैनल स्टाट करू तो मैं कहा थी हां तो मैं यहां थी कि मेरे बेटे ने बोला कि चलो ममा आप भी जो है यूट्यूब का चैनल स्टाट करो तो वीडियो तो मैंने रिकॉर्ट कर लिया था वह बहुत ज़दा लंबा वीडियो हो गया था मेरे खाल 16-17 मिनेट का हो गया था तो मैंने इसको सब्सक्राइब कर लिया था था बड़िकिन बहुत ज़दा पर्फेक्ट वह नहीं बना था बस मैंने स्टाट कर लिया था पर दीरे जब मैंने यह करना शुरू किया तो मुझे बहुत ही मजा आने लगा कि तो बहुत यसी चीज है अप खुद को आता है वाप सब को सिखा स सब लोग जान सकते हो उस बात को तो आपका जो नौलेज है वो सबके साथ स्प्रेड हो रहा है सबको मिल रहा है और मेरी वज़े से अगर किसी को थोड़ी सी भी जो है मदद मिल रही है फाइदा पहुच रहा है तो इसलिए मैंने जब अपना चैनल स्टार्ट किया तो मैंने सिर्फ पटिकुलर एक ही चीज के लिए इसको नहीं रखा हो सकता है यह मेरी मिस्टेक भी हो लोगों को कम पसंद है पट फिर भी अलग अलग चैनल के लिए सारा दिन भागते दौरते रहना यह मैंने सोचा मुसे नहीं हो पाएगा मैं एक चैनल बनाओंगी और एक चैनल मैं परी जो भी मुझे आता होगा, वो मैं सारा को शेर करोंगी जादातर मैं अपनी चैनल पर आपको पता ही होगा गर आप पहले से सब्स्क्राइब कर चुके मैं रेसेपीज भी शेयर करती हूं पर इसके साथ मैं आपके साथ कभी खुद के लिए स्टेचिं नहीं करती तो कभी मैं खुद के लिए कोई स्टेचिंग करती हूँ तो वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ मेक अप करना मुझे बच्पन से बहुत पसंद है एक प्रोग्राम आया करता था जी टीवी पर खूबसूरत तो मैं उसको बहुत चोटी थी बट मैं उसको बहुत ही ध्यान से बहुत ही अच्छे से देखती थी कैसे अई-डी आटा जाता है, लिपस्टी कैसे लगाई जाती है क्या क्या चीजे कैसे की जाती है वो मैं पूरी तरीके से त्यार होके बैठी इसको बैठ ती तो मेकप का शौक है तो मैंने एक दो अभी जादा तो नहीं पर मैंने एक दो वीडियो शेयर किये आपके साथ आगे भी मैं और करूँगी हो सकता है मैं अभी आने वाले करवा चौथ पे भी आपके साथ का मेकप शेयर करूँगी तो यह सारी चीजे मैं आपके साथ शेयर कर तो मैं जब भी कोई ऐसा स्पेशल सा कुछ होता है तो मैं आपके साथ उसको शेयर करना चाहती हूँ कर चुकी हूँ थोड़ा बहुत और आगे भी करोंगी तो बने रहीएगा मेरे साथ और सारे वीडियो को मेरे आगे भी शेयर करिएगा ताकि सब्स्राइबर्स जल्दी जल्दी और बढ़ें और मैं आपके साथ जदा चीज़ें शेयर कर पाऊँ जदा लोगों के पास चीज़ें पहुचा पाऊँ तो चलते चलते मैं एक बात आपसे और भी कहना चाहती हूँ कि अभी रिसेंटली मैंने रक्षा बंदन पर एक वीडियो ही पोस्ट किया था तो उसमें क्या था कि मैंने शेयर किया था आपके साथ कि आप फेस्टिवल पे खासकर वो रक्षा बंदन के लिए था कि आप उसको दिवाली दशरर या थिर आने वाले किसी भी फेस्टिवल पर उसको अपवाई कर सकते हो, उसका सारा तरीका तो अब उसको ज़रूर देखिएगा जिसे कि आपके आने वाले फेस्टिवल हैसल-फ्री निकल जाए ओं बहुत रासानी से निकलजाए उसमें सारे खाने की प्रिप्रेशन की बाते मैंने बताई हैं कि आप किस तरीके से खाने की तैयारी एक दिन पहले से कर सकते हो और बहुत ही असानी से अपना फेस्टिवल निकाल सकते हो तो एक बार फिर से मैं आप सबको थैंक्यू बोलना चाती हूँ 5000 सब्सक्राइबर्स के लिए थैंक्यू सो मच और इसी तरीके से बने रहीएगा मेरे साथ आगे भी फिर मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू फॉर वाचिंग